Hello everyone, Azad high school के online classes में आपका स्वागत है। ये वीडियो हमारे थर्ड क्लास के बच्चों के लिए। आज इस वीडियो में मैं चैप्टर नंबर फाइव पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम क्या है? Birds. इस वीडियो में जो हम टॉपिक्स पढ़ेंगे वो है पार्ट्स ऑफ ए birds, यानी birds के पार्ट्स के बारे में। सेकंड है टाइप्स ऑफ feathers, पंख के टाइप्स। थर्ड है मूवमेंट ऑफ wings, कि wings की मूवमेंट के बारे में। फिफ्थ है how does a bird fly, कि पक्षी कैसे उड़ता है उसके बारे में पढ़ेंगे। और फिफ्थ है टाइप्स ऑफ बीक्स, यानी चोंच की टाइप्स के बारे में। अब इस पेज पर हम लीड क्वेश्चंस हैं वो करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है which of these is a flightless bird, तो इसका आएगा पेंगुइन। सेकंड क्वेश्चन है do birds have teeth, तो इसका आएगा नो। तो चलिए चैप्टर पढ़ना स्टार्ट करते हैं। We see a variety of birds around us. Some are big and some are small. Some are beautifully colored. They are the only mammals with feathers on their bodies. They have wings to fly. हम अपने आसपास बहुत सारे पक्षी देखते हैं। उनमें से कुछ पक्षी जो हैं वो छोटे होते हैं और कुछ बड़े होते हैं, और कुछ पक्षी जिनके बहुत ही प्यारे प्यारे कलर्स होते हैं। इनकी बॉडी पर क्या होते हैं? feathers, पंख लगे होते हैं, जो क्या करते हैं, इनको उड़ने में हेल्प करते हैं। आगे है parts of a birds. The different parts of a birds are shown below. हमें different parts of a birds, birds के डिफरेंट डिफरेंट जो पार्ट्स होते हैं उनके बारे में हमें नीचे डायग्राम में दिया हुआ है। जहाँ पे देखो आपको नीचे पिक्चर दी हुई है, इसमें लिखा हुआ है beak. Beak क्या होता है? चोंच। और सेकंड है बॉडी feathers. बॉडी feathers क्या होते हैं? अभी हम मैंने आप अब हम पढ़ाएंगे। बॉडी feathers होते हैं जो बॉडी को कवर करते हैं, वो वाले पंख। क्लॉज, क्लॉज क्या होता है? पंजे। आई, आंख। विंग्स यानी इनके पंख। फ्लाइट feathers होते हैं उड़ने वाले पंख जिनसे ये उड़ान भरते हैं। और आगे है टेल, टेल होता है पूंछ। आगे हम मूव ऑन करते हैं टाइप्स ऑफ feathers पे, यानी पंख के प्रकार के बारे में हम पढ़ेंगे, टाइप्स के बारे में। A bird body is covered with feathers, they are of three types. पक्षियों की बॉडी यानी पंख के साथ ढकी होती है, ये तीन प्रकार के होते हैं। फर्स्ट है down feathers. These are soft, fluffy and short. They keep the bird warm. ये पंख सबसे नीचे होते हैं, ये बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, फ्लफी होते हैं और छोटे होते हैं। ये पंख क्या करते हैं कि शरीर को गर्माहट प्रदान करते हैं। आगे है फ्लाइट feathers. फ्लाइट feathers क्या होता है? उड़ान वाले पंख। They are present on the wings and the tail. They are hard and strong. They help birds to fly and also help them change their direction while flying. Flight feathers अभी आपको बताया क्या होता है, उड़ान वाले पंख। ये विंग्स और टेल में प्रेजेंट होते हैं। ये सख्त और मजबूत होते हैं। ये पक्षी को उड़ने में और डायरेक्शन को चेंज करने में हेल्प करते हैं। आगे है body feathers. They cover and give shape to the bird's body. ये बॉडी को कवर करते हैं और शेप देते हैं।
जैसे आप देख सकते हैं नीचे आपको डायग्राम में आपको बताया हुआ है डाउन feathers, फ्लाइट feathers और बॉडी feathers के बारे में, जो देखने में कुछ इस तरह के होते हैं। अब हम करेंगे मूवमेंट ऑफ विंग्स। अब मूवमेंट ऑफ विंग्स क्या होती हैं? जो दो टाइप की होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? अप स्ट्रोक और डाउन स्ट्रोक। अब हम पढ़ते हैं up stroke. When the wings move upward and backward, the wing movement called the upstroke. Upstroke क्या होता है? जैसे ही पक्षी उड़ना स्टार्ट करता है तो उसके पंख सबसे पहले ऊपर और फिर पीछे की तरफ जाते हैं, उसे क्या बोलते हैं? अपस्ट्रोक कहते हैं। जैसे आपको नीचे डायग्राम में दिया हुआ पिक्चर्स बताई हुई हैं, ये अपस्ट्रोक ही हैं। आगे हम पढ़ेंगे down stroke. When the wings move downward and forward, the wings movement is called the downstroke. जैसे ही पक्षी बैठने लगता है तो उसके पंख सबसे पहले नीचे और फिर ऊपर की तरफ और फिर बैठ जाता है। इस मूवमेंट को क्या बोलते हैं? Down stroke. आगे है how does a bird fly, कि पक्षी कैसे उड़ते हैं। Birds have hollow bones. These hollow bones are filled with air and are thus present light weight which helps bird fly. पक्षियों की हड्डियां अंदर से खाली होती हैं, इनमें हवा भरी होती है, ये लाइट वेट होती हैं, ये बोन्स जो है पक्षियों को उड़ने में हेल्प करती हैं। आगे है wings help birds to fly. Wings are joined to the body with strong muscles. Wings जो है पक्षियों को उड़ने में मदद करते हैं। विंग्स जो हैं वो मसल्स के साथ जुड़े होते हैं। Birds have boat shape body, they help them to cut through the air easily. Birds की बॉडी जो है वो बोट शेप की तरह होती है और जो आसानी से हवा को चीर कर उड़ते हैं। Birds को उड़ने के लिए खाली विंग्स की ज़रूरत नहीं होती। जैसे आपको पता होगा, आपने देखा होगा कि birds किससे उड़ते हैं? विंग्स से। लेकिन नहीं, birds के लिए विंग्स की भी ज़रूरत होती है। और जैसे आपने देखा होगा हैन मुर्गे के क्या होते हैं, वो भी विंग्स होते हैं, लेकिन वो फ्लाई नहीं करता। क्यों? क्योंकि उसकी जो बोन्स हैं वो हॉलो नहीं होती। आगे है birds, the bird's tail help the birds to change its direction while flying. Birds की जो टेल होती है उड़ते समय डायरेक्शन को चेंज करने में हेल्प करती है। तो आगे है work corner, label the parts of a bird. आपने इसको लेबल करना है, पार्ट्स लिखने हैं birds के, तो ये आप खुद करना। अब हम आगे पढ़ेंगे types of beaks. A bird mouth is called a beak. It helps the bird gather food, drink water, build its nest, kill its prey and feed its young ones. पक्षियों के मुंह को यानी हम beak बोलते हैं। beak क्या होता है? चोंच। ये खाने को इकट्ठा करने, पानी पीने, घोंसला बनाने, शिकार करने और अपने बच्चों को चारा खिलाने में इनकी beak जो है वो हेल्प करती है। Birds have different eating habits, so they have different types of beaks. सभी पक्षी के अलग अलग खाने के तरीके होते हैं, इसलिए सभी पक्षियों की अलग अलग प्रकार की चोंच होती है।
तो फर्स्ट है ब्रॉड एंड शॉर्ट beak, यानी चौड़ी और छोटी चोंच वाले पक्षियों के बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। A swallow has a broad and short beak. Its beak is sticky on the inside. When the swallow moves in the air with its beak open, tiny flying insects get stuck inside its mouth. Swallow क्या होती है? निगल। निगल की चोंच छोटी और चौड़ी होती है। इसकी चोंच अंदर से चिपचिपी होती है। जब निगल हवा में मूव करती है, उड़ती है, तब उसकी चोंच जो होती है वो ओपन होती है और जो छोटे छोटे कीड़े मकोड़े हवा में उड़ रहे होते हैं वो क्या करते हैं कि स्वेलो के मुंह में चले जाते हैं। आगे है short, hard and horny beak. Birds such as sparrow, pigeons and peacocks eat grains and seeds. They have short, hard and horny beaks. Their beaks help them to crush the grains and seeds they eat. चिड़िया, कबूतर और मोर ये सब अनाज और बीज खाते हैं। इनकी चोंच छोटी, सख्त और सींग के आकार की तरह होती है। इनकी चोंच जो है वो अनाज और बीज को क्रश करने में इनकी हेल्प करती है। आगे है curved beak. A parakeet has a strong curved beak. Its beak help the parakeets to crush open nuts and eat hard fruits. तोते की चोंच बहुत ही स्ट्रांग और कर्व शेप की होती है। ये सख्त चीज़ें जैसे ड्राई फ्रूट्स इनको खाने में इनकी हेल्प करती है इनकी beak. आगे है लॉन्ग एंड स्लेंडर beak, यानी लंबी और पतली चोंच वाले पक्षियों के बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे। Birds such as hoopoes and humming birds have long and slender beaks. The beak of a hoopoe help it to pull out insects from the ground. The long and slender beak of a hummingbird help it to suck nectar from the flowers. पक्षी जैसे हपोज और हमिंग बर्ड। हमिंग बर्ड क्या है? ये एक चिड़िया है, इसकी लंबी और पतली चोंच होती है। हपोज की चोंच ज़मीन में से छोटे छोटे इंसेक्ट्स को बाहर निकालने में हेल्प करती है और हमिंग बर्ड क्या करती है, अपनी चोंच से, चोंच की हेल्प से फ्लावर से उसका रस चूसती है। आगे है strong and chisel shaped beak. A woodpecker has a strong and chisel shaped beak. Its beak help it to poke holes in the tree trunk and pull out insects. ये मजबूत और छेनी आकार की चोंच वाले पक्षी। वुडपेकर की मजबूत और छेनी आकार की चोंच होती है। ये क्या करती है, ट्रीज का जो तना होता है उसमें होल करती है और इंसेक्ट्स को बाहर निकालने में इसकी चोंच जो है हेल्प करती है। आगे है ब्रॉड एंड फ्लैट beak, यानी चौड़ी और समतल चोंच वाले पक्षियों के बारे में। Water birds such as ducks and swans have flat broad beak. Their beaks have comb like egg, uh, edges on the sides. These birds eat small insects, worms and small plants present in the muddy water. The water and the mud flow out through the edges, leaving the food inside the mouth.
ब्रॉड और फ्लैट बीक क्या होता है? चौड़ी और समतल चोंच। पानी में रहने वाले पक्षी जैसे डक्स और स्वैन्स, इनकी चौड़ी चोंच जो है चौड़ी होती है और फ्लैट होती है। ये पक्षी क्या करते हैं, जो पानी में छोटे छोटे कीड़े मकोड़े या छोटे छोटे प्लांट्स हैं उनको खाते हैं। आगे है strong, sharp and hooked beak. Flesh eating birds such as eagles, kites, owls and vultures have strong and sharp hooked beak, hooked shaped beaks. These birds are known as birds of prey. Their beaks help them to tear the flesh of animals. जो पक्षी मांस खाते हैं जैसे ईगल्स, काइट्स, owls और vultures, इनकी चोंच बहुत ही मजबूत, तेज़ और आगे से झुकी हुई होती है। इनको शिकार करने वाले पक्षी कहते हैं। इनकी चोंच जो है वो फ्लैश ऑफ एनिमल्स यानी एनिमल्स के मांस को खाने में इनकी हेल्प करती है। आगे है work corner. Write T for true statement and F for false one. True statement के लिए आपने टी यूज़ करना है और फॉल्स स्टेटमेंट के लिए आपने एफ यूज़ करना है। The small and stiff feathers of a birds are called flight feathers, तो इसका आएगा फॉल्स। सेकंड है down feathers are long and flat, इसका आएगा false. Humming birds have strong curved beaks, इसमें आप लिखोगे फॉल्स। फोर्थ है ducks have flat and broad beaks, इसका आएगा ट्रू। आगे है types of feet and claws. Birds have two feet with four toes on each foot. Claws are the long nails present on the feet. Feet and claws are used for hopping, running, catching and holding food. पक्षियों के दो पंजे होते हैं और दोनों पंजों में फोर फोर टोज होते हैं। इनके नेल्स बहुत ही बड़े बड़े होते हैं। इनके पंजे दौड़ने में, खाना पकड़ने में इनकी हेल्प करते हैं। आगे हम यहाँ पे पढ़ेंगे climbing birds. Birds such as woodpecker and parakeets have two toes pointing forward and two toes pointing backward. Their feet help them to get a foot grip on trees and also help them to climb. Woodpecker और पैराकीट इनके दो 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 टोज आगे होते हैं और दो टोज पीछे की तरफ होते हैं। जब ये पक्षी ट्रीज पर बैठते हैं तो इनके फीट क्या करते हैं, ट्रीज की शाखाओं को अच्छी तरह से जकड़ते हैं। आगे है scratching birds. Birds such as hens and peacocks have hard and sharp claws. Their claws help them to scratch and dig the ground and pull out insects and worms. Hens और पीकॉक्स इनके पंजे बहुत ही सख्त और तेज़ होते हैं। इनके पंजे ग्राउंड में से मिट्टी खोदने में हेल्प करते हैं और धरती से इंसेक्ट्स बाहर निकालते हैं। आगे है perching birds. Birds such as crows, sparrows and pigeons sit on branches. This is known as perching. Their toes grip branches tightly like, uh, like a lock. They do not fall off even when they are asleep.
कौवा, चिड़िया और कबूतर, इनको क्या बोलते हैं? Perching birds. इनके पंजे अच्छी तरह से शाखाओं को जकड़ लेते हैं, जिसके कारण जब ये शाखाओं पर सोते हैं तो नीचे नहीं गिरते। आगे है स्विमिंग birds, जो पक्षी पानी में तैरते हैं। In birds such as ducks and swans, the front toes are joined by thin skin to form webs. These webbed feet act like paddles and help them to swim. Ducks and swans, ये इनके आगे वाले टोज पतली सी स्किन के साथ आपस में जुड़े होते हैं। इनके वेब्ड फीट जो होते हैं वो पैडल्स की तरह काम करते हैं और तैरने में इनकी हेल्प करते हैं। आगे है फ्लैश ईटिंग birds, जो पक्षी मांस खाते हैं। Birds such as eagles and vultures have strong and sharp claws called talons. Their talons help them to catch small animals such as rats and toads. These birds hold their prey between their talons while flying. Eagles और vultures इनके बहुत ही मजबूत और तेज़ पंजे होते हैं, इनको talons कहते हैं। ये अपने talons से क्या करते हैं, एनिमल्स जैसे चूहे और मेंढक के बच्चे इनको पकड़ते हैं। ये अपने पंजों में अपने शिकार को लेकर उड़ जाते हैं। आगे है wading birds. Water birds such as cranes and herons have long legs with spread out toes. Their legs and toes help them to wade through soft muddy ground water to catch fish. बगुले की कहते हैं बहुत ही लंबी टांगे होती हैं और इनके टोज बाहर की तरफ स्प्रेड होते हैं। ये अपनी लेग्स और टोज की हेल्प से कीचड़ वाले पानी में से फिश को पकड़ता है। आगे मूव ऑन करते हैं वर्क कॉर्नर पे। ए पार्ट है tick the correct option. Correct option पर आपने टिक करना है। फर्स्ट है claws of a birds are its A part nails, आप नेल्स पर टिक करोगे। A woodpecker is a C part climbing birds. Third question है which bird has webbed feet, तो इसका आएगा B part duck. Fourth question है a bird which has a curved beak is A part parrot. आगे है टाइप्स ऑफ nest, यानी घोंसले के प्रकार के बारे में। nest किसे बोलते हैं? घोंसले को। पक्षियों के घरों को हम nest बोलते हैं। nest क्या होता है? घोंसला। ये अपने बच्चों के लिए छोटे छोटे तिनकों को इकट्ठा करके उससे घोंसला बनाते हैं। ये अपने घोंसले में अंडे देते हैं। ये क्या करते हैं कि अपने अंडों को गर्म रखते हैं तब तक जब तक अंडों में से बच्चे बाहर नहीं आ जाते। ये अपने बच्चों को अपने दुश्मनों से भी बचाते हैं जब तक इनके बच्चे उड़ नहीं सकते। बेबी बर्ड को हम चिक, चिक क्या होता है? चूजा बोलते हैं। Once chick leave their nest parent bird also leave their nest. जब इनके बच्चे उड़ना सीख लेते हैं, शुरू कर देते हैं, तो वह क्या करते हैं, अपने घोंसले को छोड़ देते हैं। तो तब उन्हीं के बच्चे, जैसे ही बच्चे अपना घोंसला छोड़ देते हैं तो जो उनके पेरेंट्स birds होते हैं वो भी अपने घोंसले को छोड़ देते हैं। birds क्या करते हैं, ग्रास, पत्ते, छोटे छोटे लकड़ियों से अपना घोंसला बनाते हैं। आगे है eagle. An eagle make its nest on a tall tree or in any high place. The bird put together a few sticks to form a shallow cup. Eagle क्या करती है, अपने घोंसले को बहुत ऊंचे पेड़ पर बनाती है। जैसे आपको इधर साइड पे पिक्चर में भी बताया गया है। ये देखिए ईगल के घोंसला, ये इस तरह से होता है ईगल का घोंसला। ये कहाँ बनाती है, बहुत ही ऊंचाई में। आगे है woodpecker. A woodpecker uses its strong and pointed beak to make a hole in a tree trunk. It then make its nest comfortable by lining it with bits of wood. Woodpecker क्या करती है, अपनी चोंच की हेल्प से ट्री ट्रंक यानी पेड़ का तना उसमें होल करके घोंसला बनाती है। इसका घोंसला जो है वो लकड़ी से ही बना होता है, क्योंकि वो ट्री ट्रंक में बनाती है। तो ट्री का ट्रंक जो तना होता है वो किसका होता है, लकड़ी का। आगे है tailor birds. A tailor birds uses its beaks like a needle. It stitches together leaves to make its bird, uh, its nest. That is why it is called the tailor bird. The bird keeps its nest warm and cozy by lining it with cotton or dry grass. Tailor bird अपनी चोंच को नीडल की तरह यानी सुई की तरह यूज करता है। ये अपनी चोंच से लीव्स, पत्तों को स्टिच करके अपना घोंसला बनाता है, इसलिए हम इसे टेलर बर्ड कहते हैं। इसका घोंसला सूखी हुई घास और अंदर से कॉटन से बना होता है। इसका घोंसला बहुत ही गर्म होता है। आगे है वीबर बर्ड। वीबर बर्ड क्या होती है, बया। A weaver bird build a nest with grass and twigs. It pull the grass in and out with its beak as a weaver the nest. The nest hangs from the branch of a tree. The bird enters its home through a tunnel like opening at the bottom of the nest. बया अपना घोंसला ग्रास और टहनियों से बनाती है। ये घोंसला पेड़ की शाखाओं पर बनाती है। ये अपने घोंसले में नीचे की तरफ एक छोटा सा सुराख हो, होता है इसके घोंसले में, जिसके जरिए वह अपने घोंसले में जाती है। आगे है Birds एड। तो इसमें आपको कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स दी हुई हैं, जी आप लर्न करना और अपनी कॉपी पर भी लिखना। आगे हम मूव ऑन करते हैं अपनी एक्सरसाइज पर। ए पार्ट है tick the correct option. First है which of these birds has a hook shape beak, तो इसका आएगा C part eagle. Second question है which of these is a perching bird, इसका आएगा B part pigeon. Third question है which of these uses its beak like a needle to make its nest. अभी आपको मैंने ऊपर पढ़ाया वो क्या होता है, टेलर बर्ड यानी सी पार्ट। फोर्थ क्वेश्चन है which of these has webbed feet, इसका आएगा B part duck.
आगे है B part, give two examples of each. First है नेक्टर सकिंग birds, तो इसमें आप लिखोगे humming bird, sun birds. Second है स्क्रैचिंग birds, इसका आप लिखोगे हेंस, पीकॉक्स। थर्ड है फास्ट रनिंग birds, इसका आप लिखोगे emu, ostrich. Fourth wading birds, तो इसमें आप लिखोगे क्रेन्स एंड हिरॉन्स। फिफ्थ है फ्लैश ईटिंग birds, इसमें आप लिखोगे ईगल्स, vultures. आगे है C part, short answer type questions. First question है write three common features of birds. लिखोगे the three common features of birds are as follows. First point लिखोगे all birds have wings but not all birds fly. Second लिखोगे all birds lay eggs. Third लिखोगे अडेप्टेड स्केलेटन। सेकंड क्वेश्चन है how is a beak useful to a bird. इसका आंसर लिखोगे beak is useful to a bird because it helps the bird gather food, drink water, build its nest, kill its prey and feed it young ones. Third question है why do ducks have webbed feet. तो इसका आंसर लिखोगे ducks have webbed feet because it acts like paddles and help them to swim. Fourth question है what are talons. तो इसका आंसर लिखोगे birds such as eagles and vultures have strong and sharp claws called talons. आगे है D part, long answer type questions. तो जो इनके आंसर्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अभी तक जितना भी पढ़ाया उसको अपनी कॉपी पर लिखना और लर्न करना। Thank you, have a nice day.